नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। आज से हम लोग एक नई सीरीज़ की शुरुआत कर रहे हैं और ये जो नई सीरीज़ होगी ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, फिर चाहे आप बीएससी कर रहे हैं, बीए कर रहे हैं या फिर बीकॉम कर रहे हैं या फिर किसी भी कोर्स को आप कर रहे हैं, अगर आप ग्रेजुएशन में हैं तो आपका एक पेपर होता है rashtra gaurav पर्यावरण एवं मानवाधिकार अध्ययन, जो कि अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है। मतलब इसको देना भी अनिवार्य होता है और पास करना भी अनिवार्य होता है। अब हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में प्रथम वर्ष में हो जाए या किसी किसी यूनिवर्सिटी में द्वितीय वर्ष में पेपर होता है और किसी किसी यूनिवर्सिटी में तृतीय वर्ष में यानी फाइनल ईयर में पेपर होता है। होता ज़रूर है ग्रेजुएशन लेवल पर। इसको पास करना अनिवार्य होता है। तो अक्सर आप लोग ये कमेंट करते रहते थे कि सर इसका मॉडल पेपर नहीं मिलता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं मिलते हैं और इसका जो पेपर होता है चूँकि बहुविकल्पीय होता है, इसलिए अगर question model paper previous year question मिल जाते हैं तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। तो आपके इस परेशानी को दूर करने के लिए मैंने दस मॉडल पेपर बनाए हैं, मतलब बनवाए हैं, मैंने खुद नहीं बनाए हैं। तो दस मॉडल पेपर मैंने बनवाए हैं और इसको मैं फ्री में यहाँ पर हल कराऊंगा अपने इस चैनल पे। ये दस मॉडल पेपर हल कराऊंगा, प्लस जो भी प्रीवियस ईयर के पेपर मुझे मिलेंगे वो भी मैं हल कराऊंगा। ओके, प्रीवियस ईयर के जो पेपर मिलेंगे वो भी हल कराऊंगा। और ये दस पेपर मैंने जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसको मैंने इसमें रखा है। एकदम आपको लगेगा कि आपके यूनिवर्सिटी का पेपर है, बट यकीन मानिए ये मॉडल पेपर है और इसी से आपके सारे क्वेश्चन आ जाएंगे एग्ज़ाम में। मैं थोड़ा सा और आपको बता दूं कि इसके तीन खंड होते हैं। सेट ए, यहाँ पर आप देख लीजिए, मतलब तीन खंड होते हैं। जैसे एक तो आपका rashtra gaurav होता है जो कि इतिहास से संबंधित होता है, शुरुआती चालीस क्वेश्चन आपके इतिहास से आएंगे। फिर दूसरा आपका खंड होता है पर्यावरण, तो उसमें आपके भूगोल से कुछ क्वेश्चन, पर्यावरण, प्रदूषण, पारिस्थितिकी, इन सारी चीज़ों से तीस क्वेश्चन आते हैं। तो चालीस, तीस, सत्तर और तीस क्वेश्चन लास्ट में जो आते हैं आपके तीसरे खंड से, वो आते हैं पॉलिटी से या फिर मानवाधिकार से संबंधित कुछ प्रश्न होते हैं। तो टोटल आपके सौ क्वेश्चन रहेंगे, चालीस इतिहास से, तीस भूगोल से आप कह सकते हैं, पर्यावरण से कह सकते हैं, और तीस आपके मानवाधिकार या पॉलिटी से। तो इनको आपको दो घंटे में हल करना रहता है और एक मॉडल पेपर पर तीन वीडियो आपको मिलेगा, यानी कि खंड ए, खंड बी, खंड सी।
पहले मैं आपको 40 क्वेश्चन इतिहास के करा दूंगा, फिर 30 क्वेश्चन पर्यावरण के, फिर 30 क्वेश्चन पॉलिटी के, यानी कि एक मॉडल पेपर के, देखिए मॉडल पेपर वन है, इसके तीन पार्ट होंगे, यानी कि 10 मॉडल पेपर तो 30 पार्ट टोटल होंगे। और एक बात और मैं आपको बता दूं, ये जो पीडीएफ है ये आपको फ्री में नहीं मिलेगा, इसको आपको बाई करना पड़ेगा, ख़रीदना पड़ेगा। और आप नंबर दे सकते हैं, यहाँ पर मेरा नंबर दिया हुआ है, आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो, ख़रीदना है तो वहाँ पर आपको इसकी प्राइस बता दी जाएगी, आप पीडीएफ को आराम से ख़रीद सकते हैं। अगर आप नहीं ख़रीदना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको फ्री में पढ़ाया जाएगा, चिंता की कोई बात नहीं है, बिल्कुल फ्री में सारे क्वेश्चन आपको हल कराए जाएंगे। लेकिन अगर आप ख़रीदना चाहें तो ख़रीद सकते हैं। तो चलिए हम लोग अब शुरुआत करते हैं पहले मॉडल पेपर की, और आज हम लोग लेंगे इतिहास के 40 प्रश्न। पहला क्वेश्चन आप देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे। तो यहाँ पर मैं सीधे आपको आंसर बताऊंगा, यहाँ पर आपका ऑप्शन सी सही होगा, शाकाहारी और मांसाहारी दोनों थे। यहाँ पर देखिए मैंने आंसर भी लगा रखा है, ये देखिए स्टार लगा दिया है मैंने, जो आंसर सही है उस पर मैंने स्टार लगा दिया है। तो ये आपको ऐसे पीडीएफ में मिल जाएगा, वहाँ पर आंसर रहेगा। फ़िलहाल मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पे इसको फ्री में पढ़ा रहा हूँ, हालांकि पीडीएफ आपको ख़रीदना पड़ेगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कैसे थे? शाकाहारी और मांसाहारी दोनों थे। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर है, मोहनजोदड़ो के आवासीय गृह किससे निर्मित थे? तो ऑप्शन सी इसमें सही होगा, ईंटों से निर्मित थे, ईंटों से निर्मित थे मोहनजोदड़ो के आवासीय गृह। फिर यहाँ तीसरा क्वेश्चन है, ऋग्वेद में कुल्या शब्द का प्रयोग किया गया है किसके लिए? तो ऑप्शन ए नहर के लिए किया गया है। हालांकि मैंने एक जगह तालाब बताया था जो कि गलत है, ये नहर होगा। यहाँ पर ऋग्वेद में कुल्या शब्द नहर के लिए प्रयोग किया गया है। चौथा प्रश्न है, कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य मिलता है तो नौ पाषाण काल से मिलता है, ऑप्शन सी सही होगा, नौ पाषाण काल से। वेद का अर्थ है, पांचवा प्रश्न है, वेद का अर्थ है ज्ञान, ऑप्शन ए सही होगा, वेद का अर्थ है ज्ञान। फिर यहाँ आप देखिए छठा प्रश्न है आपका, रामायण के रचयिता कौन थे? तो वाल्मीकि थे, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। मैं तेजी से करा रहा हूँ। फिर यहाँ सातवां प्रश्न है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो ऑप्शन ए सही है, कुंडग्राम, कुंडग्राम में हुआ था, वैशाली बिहार में है कुंडग्राम। फिर आठवां प्रश्न है आपका, गौतम बुद्ध को बुद्धत्व कहाँ प्राप्त हुआ था? तो गया में, गया कहाँ पर है? बिहार में। तो ये आठ क्वेश्चन आपके हो गए। फिर आपका यहाँ पर देखिए नौ नंबर का प्रश्न है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? ऑप्शन बी पार्श्वनाथ आपका सही होगा, पार्श्वनाथ।
फिर यहाँ है दस नंबर का प्रश्न, चरक संहिता में उल्लेख किया गया है, तो ऑप्शन बी चिकित्सा का उल्लेख किया गया है। चरक संहिता में चिकित्सा का उल्लेख किया गया है। योग सूत्र के लेखक कौन है? तो ऑप्शन डी है पतंजलि। योग सूत्र के लेखक पतंजलि हैं। यहाँ देखिए इंडिका, यहाँ इंडिका होगा। इंडिका के रचयिता कौन थे? तो मेगस्थनीज थे। ऑप्शन ए सही होगा। तेरह नंबर का प्रश्न है, अशोक के पिता का नाम क्या क्या था? तो ऑप्शन ए बिंदुसार होगा। अशोक के पिताजी का नाम बिंदुसार था। फिर यहाँ है बीजक के रचयिता कौन थे? तो ऑप्शन सी कबीर दास जी थे। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। रविदास के गुरु कौन थे? तो ऑप्शन डी रामानंद। सोलह नंबर का प्रश्न है, विवेकानंद के बचपन का नाम क्या था? तो नरेंद्र नाथ दत्त। ये स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम था। मैं बहुत तेज़ी से करा रहा हूँ इसको। चालीस प्रश्न हमको करने हैं इतिहास के आज। रसायन विज्ञान का ज्ञाता कौन था? तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, नागार्जुन। मदुरई का मीनाक्षी मंदिर निर्मित है किस शैली में? तो ये द्रविड़ शैली में है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। मैंने आपको बताया दक्षिण भारत में जितने भी मंदिर हैं वो सब द्रविड़ शैली में बने हुए हैं। तो मदुरई मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु में है, यानी कि दक्षिण भारत में, तो इसलिए द्रविड़ शैली में हो जाएगा। महाभारत का प्रारंभिक नाम क्या था? तो जय संहिता, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। गबन के लेखक कौन है? बीस नंबर का प्रश्न है, गबन के लेखक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद। गबन और गोदान दो रचनाएं बेसिकली बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो मुंशी प्रेमचंद्र इसके लेखक हैं। चाणक्य ने शिक्षा कहाँ प्राप्त की थी, यानी कौन से विश्वविद्यालय में? तो ऑप्शन डी सही होगा यहाँ पर, तक्षशिला विश्वविद्यालय। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए सही होगा, कुमार गुप्त प्रथम ने। कुमार गुप्त प्रथम ने। अंक गणित का सर्वप्राचीन उल्लेख मिलता है ऑप्शन ए ऋग्वेद में। मार्तंड सूर्य मंदिर स्थित है ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर में। ये सब क्वेश्चन या तो आए हुए हैं एग्जाम में या फिर आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने रखा है। तो मार्तंड सूर्य मंदिर जम्मू कश्मीर में स्थित है। चौबीस नंबर प्रश्न आपका हो गया। गडकरी विद्रोह किस राज्य से संबंधित है? तो ये महाराष्ट्र राज्य से संबंधित है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। फिर है रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो स्वामी विवेकानंद जी ने की। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। सत्ताईस नंबर का प्रश्न है, आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चौरी चौरा कांड कब हुआ था? तो पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में चौरी चौरा कांड हुआ था, गोरखपुर में हुआ था, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में।
पूर्ण स्वराज की मांग कब हुई? तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर में अधिवेशन हुआ कांग्रेस का और वहाँ पर पूर्ण स्वराज की मांग की गई भारतीयों द्वारा। फिर तीस नंबर का प्रश्न है, चंपारण सत्याग्रह आंदोलन कब शुरुआत, इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो ये चंपारण सत्याग्रह आंदोलन बेसिकली बिहार में हुआ था 1917 ईस्वी में, गांधी जी के द्वारा ये आंदोलन किया गया था 1917 में। ऑप्शन ए सही होगा। लाल किला कहाँ पर स्थित है? बहुत ही आसान प्रश्न है, तो दिल्ली में स्थित है। यहाँ पर देखिए मैं सारे आपको ऑप्शन नहीं बता रहा हूँ कि option A Amritsar, option B Delhi, option C Fatehpur Sikri, option D Agra, क्योंकि यहाँ पर मैंने आंसर टिक कर रखा है। तो बस आपको ये एक प्रकार से मैं फ्री मुहैया करा रहा हूँ, उपलब्ध करा रहा हूँ। बाकी इसका जो पीडीएफ है वो मैं आपको फ्री नहीं दे सकता क्योंकि उसमें मुझे पे करना पड़ा है बनवाने में, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वीडियो के माध्यम से आपको ये उपलब्ध करा दूँ। आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर प्रश्नों को लिख भी सकते हैं। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तराखंड में है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में है। तैंतीस नंबर का प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय पंचांग में प्रथम माह कौन सा है? तो प्रथम माह चैत्र है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। फिर प्रश्न है, गायत्री मंत्र समर्पित है किसको? तो सूर्य देवता को समर्पित है। सूर्य देवता कहीं कहीं सावित्री लिखा होता है, तो सावित्री सूर्य देवता को ही कहा गया है, तो गायत्री मंत्र उन्हीं को समर्पित है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। पैंतीस नंबर का प्रश्न है, योग सूत्र के लेखक तो पतंजलि हैं। ये प्रश्न शायद मैंने लिख भी दिया एक बार, दोबारा हो गया होगा। कई क्वेश्चन ऐसे हैं जो रिपीट हो सकते हैं क्योंकि इतना ध्यान बनाने वाले ने नहीं किया है, नहीं दिया होगा, तो एक दो प्रश्न रिपीट हो सकते हैं। योग सूत्र के लेखक आ, मैंने आपको बता दिया पतंजलि। फिर है वृक्ष पूजा को साहित्यकारों ने धर्म से जोड़कर क्या दिखाया है? तो ऑप्शन सी है मानव प्रेम और पर्यावरण प्रदूषण। फिर यहाँ पर है आपका सैंतीस नंबर का प्रश्न है, स्मोक सिटी ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? तो कोलकाता को कहा जाता है। कोलकाता ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। फिर यहाँ है साहित्य जागरूकता वर्णित नहीं है किसमें? तो वैज्ञानिक उपकरण में इन चीज़ों का वर्णन नहीं किया गया, यानी कि साहित्य जागरूकता का वर्णन किसमें नहीं किया गया है? तो वैज्ञानिक उपकरण में, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। फिर यहाँ देखिए धौलावीरा स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। ऑप्शन ए गुजरात सही हो जाएगा, धौलावीरा गुजरात में स्थित है। चालीस नंबर का प्रश्न है, सबसे पहले मानव को ज्ञान हुआ किस चीज़ का, यानी किस धातु का ज्ञान हुआ, कांसे का, तांबे का, लोहे का, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर सबसे पहले मानव को तांबे धातु का ज्ञान हुआ था।
ये टोटल आपके 40 प्रश्न हो गए जो कि आपके इतिहास से थे, यानी rashtra gaurav के थे। तो मॉडल पेपर फर्स्ट का यह फर्स्ट पार्ट है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप PDF खरीदना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर आप Whatsup मैसेज कर सकते हैं।